नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे पुराने कॉइन्स या नोट्स के बारे में कि इनकी कितनी वैली होती है क्या आप कुछ पैसा कमा सकते हैं अगर आपके पास पुराने कॉइन्स है और कितने में तक कॉइन बिख सकता है मैं आपको एक फैक्ट की बात बताता हूं करोड में बिखा आप इंटरनेट पर भी सर्च कर सकते हैं कि एक कॉइन मुगल के टाइम भा धाई करोड में नीलाम होगा है तो आप सोच सकते हैं कितनी ज्यादा वैल्यू है पुराने कॉइन्स और बगेरा की जैसा कि आपने पिछले 10-5 साल पहले कभी सुना होगा कि बै और इसका इविडेंस से आप खुद गूगल पर सर्च करेंगे तो आपको काफी सारे आर्टिकल मिल जाएंगे कि लोगों ने बाकी में खरीदे हैं तो अगर आपके पुराने सिक्के हैं पुराने नोट्स हैं जो कि आज की डेट में पिर्चलन जिनका बंद हो गया है लेक कुछ ना को जरूर मिलेगा और नोटों की अगर यादी बात करी जाए तो कई बार आपको 786 के जो नोट है बो भी जैसे 10 रुपे का नोट कई बार 1000 रुपे में तक विखा है तो अगर आपके पास 786 की सीरियल नंबर वाला कोई नोट है तो उसकी भी काफी वैल्यू है य अगर आपके कभी कोई खुद गए हुए हो और कुछ foreign currencies है आपके पास coins की तो आप उसको online बेश सकते हैं और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं कई लोगों को शौक होता है coins रखने का आप fresh currency अगर यदि आपके पास रखी हुई है तो वो भी बजार में अच्छे दामों मे बिख जाती है जैसे 10 की एक गड़ी 1000 रुपे की होती है तो लोग वाग उस fresh currency को 1200-1500 रुपे तक में बेच लेते हैं एक गड़ी को अब क्या होता है कि अब जो coin और जो note का collection होता है कई लोग उसे ऐसे investment type से करते हैं कई लोग उसको shop के लिए करते हैं सब का अपना अपना कई लोगों के पास आप बहुत ज्यादा collection मिल जाएगा जो की collection के लिए कर रहे हैं तो आप क्या कर सकते हैं आप पुराने coins, notes को बेच कर भी अच्छा पैसा कमा सकते हैं अगर आपको यह मल जाए कि आपको पुराने coins कहां से खरीदने हैं और कहां supply करने हैं यानि कि छोटे scale पर आप कर सकते हैं बड़े scale पर तो घर कानूनी हो जाता है अब मान के चलिए जब मैं दिल्ली में posting थी मेरी तो मैं चांदी चौक में कई जगे ऐसी दुकाने हैं जापर आपको पुराने coins मिल जाते हैं आप उनको easily खरीद सकते हो 5-10 रुपे में और online आप OLX quicker पर उनको बेश सकते हो अच्छी की मतबर दिल्ली में चांदी चौक का मैं नाम इसलिए लिया क्योंकि चांदी चौक में काफी पुरानी जगे है दिल्ली की और लगवग हर भारत की सल्तनत का दिल्ली से कोई ना कोई relation रहा है तो वहाँ पर आपको पुराने coins और notes मिल जाते हैं आप आपके पास अगर खुद के भाए घर पे रखे हुए हैं या आप कुछ करने का सोच रहे हैं तो आप इनको क्योंकर या OLX पर बेश सकते हो अच्छा खासा पैसा मिल जाता है और अगर यादि आप किसी बड़े शेयर में रहते हो तो वहाँ पर पौन शॉप्स होती है जो क तो कभी एसेट में मत दोईएगा अगर आपने उसमें एसेट में दोया तो उसकी इंट्रिंसिक वैली चली जाएगी मतलब पिर आपका कोई सस्ते में बिकेगा आप जैसा कोई रखा हुआ उसको बैसा ही रखा रहने दीजे क्योंकि जब भी आप उसको बेचने जाएंगे तो उसकी जो exactly कितना पुराना पता लगा सकते हैं अब कई बार जैसे इंडिया में क्या आपको पता ही पहले दो के सिक्के एक के सिक्के बहुत चल देते थे पिर बाद में क्या हुआ कि खतम होते गए होता क्या है कि वो सुनार उनको गला देते थे क्योंकि उनको एक खरीदने की सोच रहे हैं और यह जानना चाहते हैं कि उसकी actual value कितनी है क्या उसकी कुछ value addition है या नहीं है तो एक website पैसा कमा पाये तो आप भी मेरे ग्रौपों से जोड़ें whatsapp, telegram को ग्रौपों से जोड़े यह उफर मेरे whatsapp आ telegram का number आप यहाँ पर मुझे message करें मेरे ग्रौपों से जोड़े तो आपको फाइदा ही होगा तो friends मुझे उमीद है आपको मेरे वीडियो पसंद आया होगा, अगर आप भी कुछ नो कुछ वैल्यू कमा पाएंगे अपने पुराने coins जो आपके घर पे रखे हुए प्लीज मेरा वीडियो आप अपने WhatsApp गूरूप पे शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करवा के रखें बैंकिंग रिलेटेट इन्फोर्मिशन के लिए धन्यवाद फ्रेंट्स